हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट है बेटा ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है बेटा आपकी फोर्टीन। ये बेटा कक्षा सिक्स की जो है मैथ गणित की वर्कशीट है। विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट जो है बेटा बारह नवंबर 2020 की आपकी वर्कशीट है। तो चलिए बेटा पढ़ते हैं। आज हम क्या पढ़ेंगे? भिन्न भिन्न की अवधारणा, यानी कि आज हम क्या पढ़ेंगे? भिन्न की अवधारणा। तो भिन्न एक ऐसी संख्या है जो एक पूर्ण के एक हिस्से को दर्शाती है। पूर्ण एक वस्तु या वस्तु के समूह हो सकता है। यानी कि देखिए ये क्या है, कोई भी पूर्ण गोला है और किसी भी एक हिस्से को, यानी कि ये इसके दो हिस्से हैं और ये इसको यहाँ से कर दिया हमने कवर, तो ये क्या करती है, किसी भी एक हिस्से को दर्शाती है। और जो है हमें ये समझना है कि पूर्ण के एक हिस्से को दर्शाती है। पूर्ण एक वस्तु या वस्तुओं का समूह हो सकता है। तो क्या है बेटा, ये किसी भी वस्तुओं का समूह हो सकता है। तो नोट है, एक स्थिति को व्यक्त करते समय यह सुनिश्चित किया जाना कि सभी भाग बराबर हों। जैसे पाँच बटे सात में पाँच अंश है और सात हर है, तो उसके कितने भाग होंगे बेटा? देखिए ऐसे हमने कोई भी रेखा ली और उसके जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, तो ये कितने भाग हो गए बेटा? सात। तो ये पहला क्या होगा? जीरो होगा, फिर ये एक बटा सात, दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात, पाँच बटा सात, छः बटा सात और सात बटा सात। तो इसमें पाँच बटा सात कहाँ है बेटा? देखिए ये रहा पाँच बटा सात। तो ऐसे हम जो है ये इसका जो सेवन है बेटा, ये इसका हर है। हर मतलब कि जितने इसके भाग होते हैं। इसको हम बेटा कैसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। मान लिया इसके कितने भाग हों, ये देखिए आप, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और हमने एक ये लगा लिया सात, सात भाग है इसके। तो इनमें से क्या कर दिया हमने, पाँच को कवर कर दिया, यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये हम पाँच बटा सात ऐसे भी लिख सकते हैं। तो आगे बेटा फ्रैक्शन है, देखिए ये एक सर्कल है, यानी कि एक भाग, इसके एक भाग को कवर कर दिया गया, ये कितना हो गया, ये इसके कितने भाग, एक, दो, तीन, चार, यानी कि एक भाग कवर है तो कितना होगा बेटा, एक बटा चार। इसके दो भाग कवर है तो क्या होगा, एक बटा दो, यानी कि जो है एक और दो, दो भाग हैं ये, तो कितना हो गया, ये हो गया बेटा, देखिए एक, दो, तीन, चार, चार भाग हैं ये, तो कितना हो गया, दो कवर है, दो बटा चार, तो ये इसको हम काट देंगे, दो एकम दो, दो दो चार, कितना आएगा बेटा, ये एक बटा दो। इसके बाद बेटा देखिए चार भाग है, तीन कवर है, तो इसको कितना लिखेंगे हम, तीन बटा चार।
आगे है संख्या रेखा पर भिन्न। देखिए ये एक संख्या रेखा है, इस पर ये शून्य है, यहाँ पर यह हो गया है हमारा जो है एक और ये हो गया हमारा दो। तो यहाँ पर कितना हुआ ये एक, यानी कि कितने भाग एक और दो, तो ये कितना हुआ बेटा ये एक बटा दो। आगे है जीरो, एक बटा चार, दो बटे चार, तीन बटे चार और ये क्या होगा बेटा चार बटे चार। चार बटे चार को जो हम काटेंगे तो ये कितना रह जाएगा एक। आगे है बेटा एक बटा आठ, दो बटे आठ, तीन बटे आठ, चार बटे आठ, पाँच बटे आठ, छः बटे आठ, सात बटे आठ और आठ बटे आठ। आठ बटे आठ को काटेंगे तो कितना हो जाएगा बेटा, यहाँ पर रह जाएगा हमारा एक। तो आगे है भिन्न को संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं। संख्या रेखा पर प्रत्येक भिन्न एक बिंदु से संबंधित होता है। तो आ, आओ करें। तो सबसे पहले निम्न को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। तो सबसे पहले क्या है बेटा, ए में ए में है बेटा दो बटा तीन और एक बटा तीन। तो यहाँ पर कैसे लेंगे हम, यहाँ पर शून्य, फिर एक, दो, तीन, कितने भाग हो गए इसके तीन। तो ये क्या हुआ एक, एक बटा तीन, दो बटा तीन और तीन बटा तीन। हमें क्या दर्शाना है, दो बटा तीन और एक बटा तीन। ये तो हो गया हमारा एक बटा तीन और ये हो गया हमारा दो बटा तीन। इसके बाद बेटा दो बटे पाँच और तीन बटे पाँच, यानी कि जो हर होता है बेटा उसको उतने ही भागों में बांटा जाता है। इसमें कितना है पाँच में, तो हम इसको पांच भागों में बांट लेंगे। उसके बाद बेटा दो बटे पाँच और तीन बटे पाँच दिखाना है। तो ये तो है एक बटे पाँच, ये दो बटे पाँच, तीन बटे पाँच, चार बटे पाँच और पाँच बटे पाँच। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये रहा दो बटे पाँच और ये रहा तीन बटे पाँच। आगे है संख्या रेखा पर बिंदु ए और बिंदु बी के लिए भिन्न रखें। देखिए यहाँ पर हम शुरू करेंगे, ये हो गया हमारा एक, दो, तीन, चार, पाँच और यहाँ पर ये छः बटा छः है तो यहाँ पर एक कट जाता है, रह गया एक। तो देखिए यहाँ पर एक बटा पाँच, क्योंकि इसके पांच भाग हो गए थे तो छः, लेकिन पांच भाग हैं ये यहाँ पर, तो हम लिखेंगे जो है एक बटा पाँच, दो बटे पाँच, तीन बटे पाँच, चार बटे पाँच और पाँच बटे पाँच। तो यहाँ पर देखिए अगर पाँच भाग हैं हमारे तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेटा पाँच बटे पाँच। अगर हम छः करते हैं तो बेटा यहाँ पर लिखा जाएगा एक बटा छः, दो बटा छः, तीन बटा छः, चार बटा छः, पाँच बटा छः, छः बटा छः। तो आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं। तो मान लिया हमने छः कर लिए बेटा, तो हम यहाँ पर एक बटा छः कर देंगे, दो बटा छः कर देंगे, तीन बटा छः, चार बटा छः और पाँच बटा छः। ऐसे ही इसको यहाँ पर कर देंगे। ये हो गया हमारा सिक्स। तो यहाँ पर देखिए बेटा हमें क्या दिखाना है, ए पे क्या है दो बटा छः है और कितना है बी पे क्या है पाँच बटा छः है। तो हम यहाँ पर जो है इसका आंसर लिख देंगे ए बराबर दो बटा छः और बी बराबर है पाँच बटा छः। अगर यहाँ पर बेटा आप फाइव तक ही लेते हैं तो फिर नीचे जो है हर में फाइव आएगा। अगर यहाँ पर लेते हैं बेटा आप सिक्स तक तो नीचे हर में क्या आएगा सिक्स आएगा।
आगे है हमारा प्रश्न नंबर तीन है, छायांकित भाग को भिन्न के रूप में लिखें। तो देखिए बेटा बड़ा ही आसान है। हमें सबसे पहले ये जो छायांकित भाग है इसको बॉक्सेस में देखना हमें कितने भाग हैं इसके, तो एक, दो, तीन और यहाँ पर ये हो गया चार। तो यहाँ पर जो है भरे हुए बॉक्सेस कितने हैं बेटा, तीन है, तो हम यहाँ पर भिन्न के रूप में लिखेंगे बेटा तीन बटे चार। इसके बाद देखिए ये सर्कल दिया गया है। सबसे पहले हम जो है इसमें कितने भाग हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। तो यहाँ पर कितने लिखेंगे बेटा, कितने कवर हैं ये, दो कवर हैं, तो दो बटे जो है आठ। हम ऐसे भी लिख सकते हैं या दो को जो है काट देंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटा चार। अगर दो दो के पेयर बनाएंगे तो कितना आएगा, एक बटा चार, नहीं तो दो बटा आठ। आगे है बेटा निम्नलिखित भिन्न संख्याओं को किसी भी ज्यामितीय आकृति द्वारा छायांकित कीजिए। तो देखिए सबसे पहले तीन बटा चार, तो किस कैसे जो है हम इसको करेंगे बेटा, सबसे पहले तीन बटा चार है तो हम इसको करेंगे, एक आकृति बनाएंगे। देखिए जैसे कि ये हमने गोला बना लिया है, गोले में हम इसके तीन भाग को कवर कर देंगे, एक भाग ये, दो, तीन और ये चार, तो ये एक भाग ही रह गया। तो वैसे इसका हर कितना है बेटा, चार, तो हम इसके चार भाग करेंगे। कवर कितना है, तीन, तो इसको हम लिखेंगे बेटा तीन बटा चार। तो ऐसे हम जो है गोला बनाकर इसको दर्शा सकते हैं। इसके बाद है बेटा तीन बटा पाँच। तीन बटा पाँच आप कोई भी आकृति ले सकते हैं, ऐसी भी ले सकते हैं या आप ऐसी भी ले सकते हैं। हमने जो इसके किए हैं पांच भाग, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो ये कितना है बेटा, हर कितना है पाँच, तो हम पांच भाग करेंगे। इसके बाद इसके तीन जो है हम इसको जो है कवर कर देंगे, तो ये क्या लिखा जाएगा, तीन बटा पाँच। इसके बाद है बेटा दो बटा छः, हम एक गोला लेंगे उसके छः भाग कर देंगे ऐसे, तो इसमें से दो को हम कवर दे कर देंगे और छः भाग हमने इसलिए क्योंकि हर में छः है, तो इसलिए ये लिखा जाएगा बेटा दो बटा छः। तो देखिए बेटा हमारा जो है एक क्वेश्चन रह जाता है, ये सी पार्ट है, हमें संख्या रेखा में दिखाना है जो है एक बटा छः और पाँच बटा छः, तो हम इसको कितने भागों में बांटेंगे, छः भागों में बांटेंगे। देखिए कैसे, देखिए यहाँ पर जो है हम एक संख्या रेखा लेंगे, उसको हम छह भागों में बांटेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो हमारा हर कितना है, छः है, तो हम यहाँ लिखेंगे बेटा एक बटा छः, दो बटा छः, तीन बटा छः, चार बटा छः, पाँच बटा छः और छः बटा छः। यहाँ पर आप एक भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमें इसको निरूपित, इसको दर्शाना है, तो हम इस पर भी सर्कल लगा देंगे और ये रहा हमारा पाँच बटे छः। इसके बाद था बेटा तीन बटे सात, देखिए ये रहा तीन बटे सात और छः बटे सात। तो देखिए कैसे करेंगे, इसके कितने हिस्से करेंगे हम, सात, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो यहाँ पर बेटा ये रहा एक बटे सात, दो बटे सात कहाँ, तीन बटे सात कहाँ, ये रहा, इसको हम सर्कल लगा देंगे। इसके बाद छः बटे सात ये रहा, इसको भी हम ऐसे दर्शा सकते हैं। तो यहाँ पर होती बेटा आपकी वर्कशीट कंप्लीट। I hope आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you.